जय श्री राधे। पूज्य श्री सद्गुरुदेव भगवान के चरणों में प्रणाम। आज नाम जापक संत श्री अनिरुद्ध जी महाराज कहते हैं, समय जा रहा है, काल समय को खा रहा है, मानव सो रहा है, समस्या पर समस्या आ रही है, दुखों पर दुख पा रहा है, अंत में जन्म मरण पर जा रहा है, अनंत काल से भव सिंधु में डूबा जा रहा है, फिर भी इसे चेत नहीं आ रहा है। अभी भी चेत जाओ, समय रहते अपना जीवन सफल करो। यह संसार दुखों का खजाना है, सुख का तो इसमें लेश भी नहीं है। जो अनुभव होता है सब स्वप्न की भांति झूठा है, केवल दिखता है। जब से प्राणी अपने पिता भगवान की गोद से बिछुड़ा है, तब से दुख पर दुख भोग रहा है। न जाने कितने पिता बनाता जा रहा है। असली पिता को भूलकर अनंत कोटि अखिल ब्रह्मांडों में भटक रहा है। जब तक अपने पिता हरि नाम को हृदय से नहीं पुकारोगे, तब तक समस्याओं का अंत नहीं पाओगे। इसलिए श्री चैतन्य महाप्रभु ने संकीर्तन का आविष्कार किया है। इसमें जोर से भगवान को पुकारना ही होता है। जोर से न पुकारने से मन इधर उधर भटक जाता है। जब आदत में आ जाता है तब धीरे धीरे भी तब धीरे धीरे जप में भी मन स्थिर हो जाता है। श्री भक्ति विनोद ठाकुर जी की उक्ति, बड़ दुखे डाकी बार बार, सीता महारानी की उक्ति, जेहि विधि कपट कुरंग संग धाम चले श्री राम, सो छवि सीता लखी सीता राखी उर रटत रहत हरिनाम। डाकी व रटत का आशय है कि जोर से पुकारना। श्री चैतन्य महाप्रभु जी जोर से बोलते थे, हा कृष्ण, तुम कहाँ हो, कहाँ जाऊं, कहाँ पाऊं आपका दर्शन। अतः प्रथम में जोर से हरिनाम करना ही पड़ेगा, बाद में रास्ता खुल जाएगा। गृहस्थ को सब तरह की सुविधा है। सच्ची कमाई करो, उससे शक्ति भर संत सेवा करो, अधिक से अधिक हरिनाम करो। रटन में प्रेम अवस्था शीघ्र उदय हो जाती है। भगवान शंकर की उक्ति है, पुण्य एक जग में नहीं दूजा, मन क्रम वचन भक्त पद पूजा, सा अनुकूल तिन पर मुनि देवा, जो तजी कपट करे संत सेवा। जो भी गृहस्थी का काम करो, भगवान का समझकर करो तो 24 घंटे का भजन बन जाएगा। पानी पियो तो भगवान को मन में पिलाकर भोग लगाकर पियो तो भगवत चरणामृत बन जाएगा। प्रसाद पाओ तो एक एक ग्रास में हरिनाम करते रहो तो जीह्वा के वेग जिह्वा का वेग समाप्त होकर अंतःकरण में अष्ट सात्विक धारा बहने लगेगी। हरिनाम में निरंतर मन लगने लगेगा। इसमें एक परसेंट भी संशय न समझना। प्रत्यक्ष में प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती। हरिनाम जोर से करने पर थकान होगी, बाद में धीरे धीरे भी होने से मन स्थिर होने लगेगा। उदाहरण, अध्यापक बच्चों से जोर जोर से पहाड़े बुलवाते हैं। एक बच्चे को खड़ा करके उससे जोर से बुलवाते हैं, उसके पीछे सब बच्चे जोर जोर से बोलते हैं। बाद में धीरे धीरे भी याद हो जाते हैं। आज तक जितने भी पत्र मेरे द्वारा लिखकर आपके चरणों में सेवा हेतु भेजे गए हैं, उन पत्रों में मेरे मन के उद्गार नहीं हैं। इनमें मेरे गुरुदेव व ठाकुर जी साक्षी हैं। यदि कोई भी साधक मेरी उक्त बातों को मनगढ़ंत समझेगा, उसे न तो भक्ति में कोई लाभ होगा, बल्कि अपराध का भागी होगा। बल्कि अपराध का भागी होगा। कई हजार मनुष्यों में से कोई एक सिद्धि के लिए प्रयत्नशील होता है और इस तरह सिद्धि प्राप्त करने वालों में से कोई विरला ही एक मुझे वास्तव में जान पाता है। ये भगवान के वचन हैं। ये भगवान के वचन हैं। भगवान के अंतःकरण में भी भाव रहता है तथा जीव मात्र के अंतःकरण में भी भाव रहता है। जब दोनों भाव आपस में आकर्षण शक्ति से जुड़ते हैं, तब प्रेम की धारा अंतःकरण से बाहर निकलती है। अष्ट सात्विक विकारों से ओतप्रोत हो पड़ती है। इंद्रियों में भी भाव कुभाव की वृत्तियां समाहित रहती हैं। इनमें मन ही मुख्य कारण है। इनमें मन ही मुख्य कारण है। रात में जब हरिनाम जपते हुए विरह अश्रुधारा बहने लगती है, तब उस धारा में यह शब्द भाव रूपी हीरे मोती पन्ना बनकर बहकर बाहर प्रकट होने लग जाते हैं। किसी अदृश्य शक्ति द्वारा बाध्य होकर भक्तों की सोई हुई भावमयी वृत्ति को जगाने हेतु वह शक्ति मेरे द्वारा लिखवा देती है। इसमें मेरा एक परसेंट भी प्रयास नहीं है। इसमें मेरा एक परसेंट भी प्रयास नहीं है। हरिनाम स्मरण से इसी जन्म में अष्ट सिद्धि, नवनिधि तथा धर्म अर्थ काम मोक्ष की उपलब्धि हो जाती है। यदि कोई भी साधक मन को एकाग्र करके नाम जपे तो और एकाग्रता तब ही आएगी जब संसार से वैराग्य की भावना उदय होगी। भावना भी तब ही उदय होगी जब मन में यह भावना हो जाए कि यह संसार दुखों का खजाना है, यहाँ सुख नहीं है, तब ही भगवान की ओर मन मुड़ जाएगा। श्री नानक देव जी कहते हैं, भांग धतूरा आदि नशीले द्रव्यों का सेवन करने वालों का नशा प्रातःकाल होने तक उतर जाता है, परंतु भगवान नाम का जो नशा है वह दिन रात चढ़ा ही रहता है। बस फिर मानव जन्म सफल है, लेकिन यह स्थिति तब ही उपलब्ध हो सकेगी जब किसी सुकृतिवान को किसी नामनिष्ठ सिद्ध संत का संग मिल जाए, वरना उक्त स्थिति उदय होना बहुत दुष्कर है। हरि नाम स्मरण से ही उक्त कृपा उपलब्ध हो सकेगी, यदि इसे प्रेम से उच्चारण किया जाए तो। नाम कृपा की बाट में जो हृदय अकुलाए, नाम ही नानका संत से तुरंत ही जाए मिलाए। भक्त की कृपा के बिना भगवान कृपा नहीं करते। याज्ञिकियों की धर्म पत्नियां भक्त थी, इसी कारण याज्ञिक ब्राह्मणों को भगवत कृपा उपलब्ध हो गई। यदि इनकी पत्नियां भक्त नहीं होती तो याज्ञिकी ब्राह्मण यज्ञ कर्म से भगवत कृपा प्राप्त नहीं कर सकते थे, क्योंकि वे तो कर्म मार्ग के उपासक थे। क्योंकि वे तो कर्म मार्ग के उपासक थे। इस कलिकाल में जिस साधक को हरिनाम में रुचि हो गई हो गई, हरिनाम स्मरण का स्वभाव बन गया, हरिनाम की शरण में हो गया, तो वह साधक सत्संग, शास्त्र, श्रवण आदि आध्यात्मिक विषय में पूरी तरह से उत्तीर्ण हो गया। यदि हरिनाम में रुचि नहीं हुई तो सब साधन का केवल श्रम ही प्राप्त हुआ, स्वयं की शक्ति से कुछ उपलब्धि नहीं हो सकती। संत, गुरु व भगवान से प्रार्थना ही इस उपलब्धि का कारण बनेगी। भक्ति कभी नष्ट नहीं होती, श्रम का भी लाभ होगा, सिर्फ देर हो जाएगी। देवता तक तरसते हैं कि हमारा जन्म कलिकाल में हो जाए तो हम हरिनाम की शरण में होकर भगवत चरणों में पहुंच जाएं। सतयुग, त्रेता व द्वापर में साधन करने में जो कठिनाई है वही कलयुग में उसके एक प्रतिशत भी नहीं है। घर में रहते हुए भगवत प्राप्ति हो जाएगी, केवल मात्र हरिनाम में रुचि हो जाए। हरिनाम में रुचि तब ही हो सकती है जब उक्त आचरण करके भगवत प्रेमी संत की उपलब्धि हो जाए। इससे उसके आकर्षण से हरिनाम में रुचि हो सकती है।
यह रुचि भी तभी होगी जब संसारी आसक्ति कम होती जाए और भगवत आसक्ति बढ़ती जाए, वरना संत का प्रभाव भी नहीं हो सकेगा। स्वयं की कृपा तथा संत कृपा दोनों का समावेश होना परम आवश्यक है। एक हाथ से ताली नहीं बजती, एक हाथ से ताली नहीं बजती। साधक को भगवत प्राप्ति की भूख होना आवश्यक है। यह भूख ही भगवत दर्शन करा देगी। यह भूख ही भगवत दर्शन करा देगी। जय श्री राधे। जय श्री राधे।